किसान भाइयों नमस्कार। यह तरबूजे की खेती की वीडियो का चौथा पार्ट है और इस पार्ट में हम आप लोगों को बताएंगे कि तरबूजे में लगने वाले कौन से रोग होते हैं और उसके लक्षण क्या होते हैं और उसका आप निवारण किस तरह से कर सकते हैं और कौन-कौन सी दवाएं आपको स्प्रे करनी होगी किस-किस रोग पर। तो यही सब चीज़ें आज हम आप लोगों को बताएंगे। ये जो हमारा तरबूज आप पीछे देख रहे हैं, यह 8 मार्च 2020 को इसकी बुआई की गई है और अभी लगभग 60 से 61 दिन हुए हैं और ये पूरा खेत हमारा हरा भरा दिखाई दे रहा है। और आज 9 मई 2020 है और तकरीबन हमारा जो तरबूज रहा है, इसमें अगर कुछ एक रोगों को छोड़ दिया जाए तो पूरी तरह से सुरक्षित रहा है और एक अच्छे उत्पादन की हमें उम्मीद है। और इस समय जो हमारा तरबूज है ये तकरीबन 2 किलो, 2.5 किलो, 1.5 किलो इस साइज के हो चुके हैं और अभी तकरीबन एक हफ्ते से लेकर के 10 दिन बाद इसकी तुड़ाई हम शुरू कर सकते हैं। हम एक नज़र आप लोगों को तरबूज पे दिखा दे रहे हैं कि हमारा पौधे का विकास कैसा चल रहा है।
आप सब यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारे तरबूजे की लताएं हैं ये पूरे खेत में फैल गई हैं, जिसकी वजह से मिट्टी तक नहीं दिखाई दे रही है। और हमारी जो बेर है ये भी हरी भरी हो गई है, ये भी अच्छे से काफ़ी विकास कर रही है। अगर आप लोगों को फल देखने को नहीं मिल रहा है तो इसका मुख्य कारण ये है कि पत्ते के नीचे फल दबे हुए हैं, जिसकी वजह से आप लोगों को फल दूर से नहीं दिखाई दे रहे हैं। और अब हम यहाँ पर क्लोज में जा कर के वीडियो अगर रिकॉर्ड करते हैं तो हमें लगता है कि जो फल हैं ये तो नीचे हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो फल लगे हुए हैं यह एक मीटर का दायरा में हम आप लोगों को दिखा रहे हैं और इस तरह से फल लगे हैं, लगभग 10 फल लगे हुए हैं। तो अगर आप लोग अच्छी देखभाल करते हैं, सभी रोगों से अपने पौधे को मुक्त रखते हैं तो आपकी फसल भी इसी तरह से होगी। तो अब ज़्यादा लेट नहीं करते हैं और चलते हैं रोगों पर। जैसा कि आप लोग हमारे खेत को देख सकते हैं, इस समय हम अपनी बुआई कर चुके हैं और अब इसके बाद सबसे पहले अंकुरण होता है। और जब हमारा अंकुरण होता है तो इसमें जो रोग लगता है उसे कहते हैं कद्दू का लाल कीड़ा। और यह कीड़ा का क्या करता है कि आपकी जो पत्तियां होती हैं उसे ये खा जाता है। शुरू में निकलने वाली जो पत्तियां होती हैं, अंकुरण वाली पत्तियां होती हैं, उसे ये खा जाता है। अब खाने के बाद आपके पौधे का विकास नहीं हो पाता है। मौके पे जो आप देख रहे हैं यह स्वस्थ पौधा है। इस तरह से अगर पौधा रहता है तभी विकास कर पाता है। अब जो हम इसका इलाज आप लोगों को बता रहे हैं यह सबसे सर्वोत्तम इलाज है और यह पूरी तरह से कारगर है और इसे डालते ही आप लोगों को राहत मिल जाएगी। तो यह है क्लोरोफाइफास 1.5% डीपी। यह पाउडर के फॉर्म में आता है। इसे आप जो है इसका एक भाग और आप 5 गुना जो चूल्हे की निकली हुई राख होती है उसमें हमें मिक्स कर लेना है। चूल्हे की राख को अच्छे से छान लीजिएगा जिससे वो बारीक रहे और इस तरह से पौधों पे डालने में आसानी हो। आप लोग एक कपड़े में बांध लीजिएगा। अब हम डायरेक्ट डाल रहे हैं तो इसका कुछ अलग कारण था, इस वजह से वो उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। आप, आप लोग इसे मिक्स करके सुबह के समय पत्तों पर ओस पड़ी होती है और तब आप लोगों को इसका छिड़काव करना होता है। जब आप छिड़काव कर रहे हो तो एक चीज़ का ध्यान रखिए कि अगर इस तरह से नहीं डाल पा रहे हैं तो हाथ से डाल सकते हैं, बस पत्तियों पे पड़ जाना चाहिए और आप इस रोग से मुक्त हो जाएंगे। यह जो रोग आप लोग देख रहे हैं इसे कहते हैं श्याम वर्ण रोग और यह जब आपकी पत्तियों का विकास होने लगता है, लताएं बढ़ने लगती हैं, तब यह लगता है और यह एक फफूंद जनित रोग है और इसे कंट्रोल करने के लिए आप कार्बेंडाजिम और मैंकोजेब का मिक्सचर आता है, इसे तीन ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से मिला करके आप लोगों को स्प्रे करना होता है। और अगर आप लोग स्प्रे कर दे रहे हैं तो इसमें राहत मिल जाती है। अगर एक स्प्रे से राहत ना मिले, चार पाँच दिन के अंतराल पे दोबारा स्प्रे कर सकते हैं। और अगर इस तरह से आप लोग कर देते हैं तो काफ़ी हद तक राहत मिल जाती है और आपका जो पौधा होता है यह इस रोग से मुक्त हो जाता है। यह जो आप रोग देख रहे हैं यह है खीरे का मोज़ेक रोग के नाम से इसे जाना जाता है और यह रोग एक कोरोना वायरस की तरह होता है। यह फैलता बहुत तेज़ी के साथ है। तो यह खेत में आपके जैसे दिखे वैसे उस पौधे को उखाड़ लीजिए और उसे बाहर ले जा कर के जला दीजिए। इसका सबसे पहला उपाय ये है। और उसके बाद अगर आप इसमें दवा से कंट्रोल करना चाहते हैं तो उसके लिए है आपका डायमेथिएट या फास्फेमिडान एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से मिला करके आपको स्प्रे करना होता है। और जब यह रोग आपके खेत में लग जाएगा, सामान्यतया तो कम लगते हैं अच्छी देखभाल पर, अगर लग गया तो बगैर पूछे आप इसे एक एक हफ्ते के अंतराल पे तीन बार ज़रूर स्प्रे कीजिए, कम से कम दो तो स्प्रे ज़रूर कर दीजिएगा, तभी इस रोग पर आप प्रभावी नियंत्रण पा सकते हैं। और सबसे पहला तो काम यही रहेगा कि उसको उखाड़ के फेंक दीजिएगा। तो इस तरह से इस रोग को आप कंट्रोल कर सकते हैं। चौथा रोग हमारा है माहू। तरबूज में जो है माहू रोग भी लगता है और यह क्या करती हैं कि आपके पत्तियों के रस को चूस लेती हैं, जिससे फल फूल बनने की प्रक्रिया पे काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। तो इससे निपटने के लिए डायमेथिएट एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से मिला के स्प्रे कर सकते हैं, या जो हमारा इमिडाक्लोप्रिड आता है इसका भी हम स्प्रे कर सकते हैं। और यह जब आपके खेत में लगती हैं तभी की अवस्था में आप स्प्रे कर दीजिए, लेट मत होइए, नहीं तो यह काफ़ी तेज़ी से फैल करके आपके पूरे खेत को प्रभावित कर सकती हैं। तो इसका जो इलाज है यह यही है। अब ये जो रोग आप लोग देख रहे हैं इसे कहते हैं स्पाइडर माइट या लाल मकड़ी के नाम से जाना जाता है। यह जो रोग होता है यह आपकी फसल को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर देता है, जिससे आपका उत्पादन बहुत प्रभावित हो जाता है। तो इस वजह से इससे बचने के लिए आप एबामैक्टिन 1.8 परसेंट, एबामैक्टिन एक दशमलव आठ परसेंट ई सी आप प्रयोग करेंगे और 15 लीटर में जो इसकी मात्रा रहेगी यह रहती है 8 से 10 एम एल प्रति 15 लीटर। इसको मिला करके आप अगर स्प्रे करते हैं तो इस रोग से आपको छुटकारा मिल जाता है।
अब जो हम रोग के बारे में बता रहे हैं इसे कहते हैं सुंडी लगना। दरअसल क्या होता है कि यह छोटे-छोटे जीव होते हैं जो आपके तरबूजे या फिर पत्तों पे आकर के उसको खाना शुरू कर देते हैं। जैसे अगर आपका तरबूज बड़ा हो जाता है तो ऐसी परिस्थिति में यह सिर्फ ऊपरी परत खा पाते हैं, जिससे आपके फल को हानि नहीं पहुंचती है। लेकिन अगर ये पत्ते खाना शुरू कर देते हैं तो यह बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, जिसकी वजह से आपकी फसल को प्रभावित करते हैं। लेकिन अगर आपका जो फल होता है यह ठोस अवस्था में पहुंच चुका है, जो कि पकने की कगार पे होता है, तो यह सिर्फ ऊपरी परत को ही कुरेद पाते हैं। तो इससे बचने के लिए आप क्लोरोफाइफास और साइपरमेथिन तकरीबन 15 से 20 एम एल प्रति 15 लीटर मिला करके स्प्रे आप लोगों को करना रहेगा। यह सामान्यतः एक स्प्रे में जो है कंट्रोल हो जाता है। अगर फिर भी आपका कंट्रोल नहीं होता है तो आप दूसरा स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का यहाँ पर आप लोग ध्यान रखें कि आप अपनी फसल का निरीक्षण करते रहें। जैसे ही यह नज़र आए, जैसे आप देखें कि हमारी वीडियो में कि यह छोटे-छोटे हैं, तभी हम स्प्रे कर दिए थे, क्योंकि हम निगरानी बराबर अपनी फसल की कर रहे थे, तो इस वजह से आसानी से ये कंट्रोल हो गया था एक ही स्प्रे में। आप लोग ऐसे करेंगे तभी कंट्रोल हो पाएगा, नहीं तो जब ये बड़े हो जाते हैं तब कंट्रोल करने में समस्या आती है। और अंतिम रोग हमारा है फल मक्खी। यह क्या होता है कि यह आपके फल पे आती हैं और उसमें छेद कर देती हैं। इनका छेद करने का मुख्य उद्देश्य ये होता है कि उसमें इनके अंडे पल सकें। तो यह फलों में अंडे छोड़ देती हैं उस पर छेद करके, और यहाँ पर जो है अंदर अंदर पड़े ये विकास करते रहते हैं, बाद में बड़े होकर के बाहर आ जाते हैं। लेकिन इससे आपके फल की साइज़ टेढ़ी हो जाती है और आपका फल सड़ जाता है। जब यह पहली अवस्था में होते हैं तभी इनका अटैक आ जाता है। तो इस वजह से इसके बचाव के लिए आप फल मक्खी ट्रैप या आप फेरोमोन ट्रैप इत्यादि का उपयोग कर सकते हैं, जिससे आप इस रोग से बच सकते हैं। तो अब हम आप लोगों को बता दे रहे हैं कि हमारी फसल में कौन-कौन से रोग लगे हैं। हमारी तरबूजे की फसल लगभग कटने जा रही है और सामान्यतः हमें तीन रोगों का सामना करना पड़ा है। पहला तो ये होता है कि कद्दू के जो लाल कीट होते हैं वह लगे थे, और दूसरा इसमें था कि जो फल मक्खी है ये लगी थी, और जो हमारा तीसरा रोग था यह जो सुंडी हम आप लोगों को दिखाई, यह तीन रोग हमारी फसल में लगे थे। और उसके लिए जो है आप हमारा दो, जो दूसरा पार्ट है इसका बना हुआ है उसको देख सकते हैं, उस हिसाब से करेंगे तो आप रोग मुक्त रहेंगे। अब हमारी फसल बेहतरीन चल रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो इसकी नई कलियां निकल रही हैं वो भी अच्छे से विकास कर रही हैं। और हमें उम्मीद है कि अब की बार हमें एक बेहतर उत्पादन मिलेगा और हम उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और इसको देख करके आप अपनी फसल की अच्छी देखरेख कर सकते हैं। इसी के साथ हम इस वीडियो की समाप्ति करते हैं और आप लोगों से मिलेंगे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए चलते हैं। और हाँ, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पर खेती-बाड़ी से संबंधित जुड़ी लेटेस्ट जानकारियाँ आप लोगों को समय-समय पे मिलती रहती हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान जय किसान।